Hello everyone, welcome to OOkul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Indian Constitution at Work NCERT Class 11 Polity की हम लोग बात कर रहे हैं। Chapter 7 में हम लोग हैं, Federalism की बात चल रही है। चार पार्ट में अभी तक इस चैप्टर को हम लोग देख चुके हैं। आज हम लोग पार्ट 5 के साथ इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे और मोस्ट प्रोबेबली आज के पार्ट के साथ ये हमारा चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी तक हम लोगों ने जो है इसके बारे में Federalism क्या होता है, इंडिया में Federalism किस तरीके से काम करता है, इंडिया का फेडरल सिस्टम जो है उसमें स्ट्रॉन्ग सेंटर है, उसके क्या क्या प्रोविजंस हैं वो देखे। और पिछले पार्ट में हम लोग स्पेशली ये बात कर रहे थे कि Federalism को लेकर या इंडियन फेडरल सिस्टम में क्या क्या कन्फ्लिक्ट्स हुए हैं। सेंटर स्टेट रिलेशंस में कुछ कन्फ्लिक्ट्स आए थे वो हमने देखा, गवर्नर के रोल और प्रेसिडेंट रूल को लेकर कुछ कन्फ्लिक्ट्स आए थे वो हमने देखा, कुछ नए राज्यों के बनने की डिमांड थी उसको लेकर कुछ कन्फ्लिक्ट थे वो हमने देखा। तो इस तरीके की बातें हम लोगों ने करी हैं। अभी एक दो कन्फ्लिक्ट्स हमारे पास और बचे हुए हैं, उनकी बात करेंगे। और कुछ स्पेशल प्रोविजंस दिए गए हैं कुछ राज्यों को जिनकी कल्चरल आइडेंटिटी या फिर हिस्टोरिकल कुछ स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग रहा है, कुछ उनकी हिस्ट्री थोड़ा सा अलग रही है, उसके बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को जल्द से जल्द जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी तरफ से जब भी कोई नया वीडियो पोस्ट हो तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। तो चलिए बिना वक्त को ज़ाया करें, बिना वक्त बर्बाद किए चैप्टर पर आते हैं Federalism पार्ट 5 के साथ। देखिए, जो आज हमारा एक कंफ्लिक्ट बचा हुआ है उसकी हम बात करेंगे, that is inter state conflict. यानी कि अभी तक तो हम लोग जो बात कर रहे थे वो था केंद्र और राज्यों के बीच में कंफ्लिक्ट। अब आ गया इंटर स्टेट में, मतलब दो राज्य भी जो है वो भी आपस में लड़ रहे हैं, उनके बीच में भी कंफ्लिक्ट है, ठीक है। While the states keep fighting with the center over the autonomy and other issues like the share in revenue resources, there have been many instances of disputes between two states or among more than two states. मतलब वही कहा जा रहा है कि केंद्र के साथ तो राज्य आपस में लड़ते ही हैं, है ना, केंद्र और राज्यों के बीच में तो लड़ाई होती है। क्यों? क्योंकि एक तो ऑटोनॉमी को लेकर कि राज्यों को जो है ज़्यादा ऑटोनॉमी दी जाए, और दूसरी बात यह है कि रेवेन्यू रिसोर्सेज का जो शेयर है वो उनके पास ज़्यादा हो। लेकिन ऐसा भी देखा गया है कि दो राज्य या दो से ज़्यादा राज्यों के बीच में भी आपस में डिस्प्यूट होता रहता है। It is true that the judiciary acts as the arbitration mechanism on disputes of a legal nature, but these disputes are in reality not just legal, है ना। अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है बिटवीन टू स्टेट्स हो या फिर सेंटर और स्टेट हो, तो जुडिशरी जो है एक आर्बिट्रेशन मैकेनिज्म का काम तो करती है। आर्बिट्रेशन मैकेनिज्म मतलब कि डिस्प्यूट को सुलझाने का काम तो करती है। अब वो डिस्प्यूट लीगल नेचर का होना चाहिए क्योंकि तभी जुडिशरी उस पर काम कर पाएगी। लेकिन ज्यादातर जो डिस्प्यूट्स यहां पर देखने को मिलते हैं वो सिर्फ और सिर्फ लीगल तरीके के नहीं होते, उनका पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस भी होता है। And therefore they can best be resolved only through negotiations and mutual understanding. मतलब वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि राजनीति से प्रभावित किए गए मुद्दे होते हैं जिनके वजह से डिस्प्यूट होता है, ठीक है। तो इन मुद्दों को जो है रिजॉल्व करने के लिए, सुलझाने के लिए जुडिशरी की कोई जरूरत नहीं है। इनको आपस में नेगोशिएशंस यानी कि एक दूसरे के साथ समझ से, एक दूसरे के साथ बातचीत से, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से जो है वो सुलझाया जा सकता है। ये बात यहां पर इन्होंने साफ-साफ लिखी है। इसके बाद दो टाइप के जो डिस्प्यूट्स हैं वो रिकर होते हैं। रिकर मतलब बार-बार होते हैं। पहला तो एक बॉर्डर डिस्प्यूट है। States have certain claims over territories belonging to the neighbouring states, है ना। राज्य जो है वो जो उसके बगल का राज्य है, जो लगता हुआ राज्य है, जो नेबरिंग स्टेट्स है, उसके ऊपर उसके कुछ क्लेम्स होते हैं टेरिटरीज को लेकर, मतलब ये चलता रहता है। Though language is the basis of defining boundaries of the states, often border areas would have populations speaking more than one language. मतलब जनरली तो आपने पहले भी देखा कि जो राज्य बनाए गए वो किसके आधार पर बनाए गए, लिंग्विस्टिक बेसिस पर बनाए गए। तो लैंग्वेज जो है वो एक आधार था कि राज्य की बाउंड्री को हम लोग उसके हिसाब से डिफाइन कर सकें। लेकिन जो बॉर्डर एरियाज हैं, बॉर्डर एरियाज मतलब जो बाउंड्री से लगते हुए एरियाज हैं, वहां पर ऐसे भी कुछ पॉपुलेशन होगी जो एक से ज्यादा लैंग्वेज बोल रही है, है ना। तो it is not easy to resolve this dispute merely on the basis of linguistic majority. तो इसलिए इस इशू को जो है, इस मुद्दे को हम लोग सिर्फ और सिर्फ लिंग्विस्टिक मेजोरिटी के आधार पर जो है रिजॉल्व नहीं कर सकते। One of the long term long standing border disputes is the dispute between Maharashtra and Karnataka over the city of Belgaum. ठीक है, महाराष्ट्र और कर्नाटक जो है ये बेलगाम को लेकर हमेशा लड़ाई झगड़ा इनके बीच में रहता है। मणिपुर और नागालैंड में भी जो है इस तरीके का ही एक लॉन्ग स्टैंडिंग बॉर्डर डिस्प्यूट बना हुआ है। The carving out of Haryana from the erstwhile state of Punjab has led to dispute between the two states, not only over border areas but over the capital city of Chandigarh. ठीक है, हरियाणा को जो है पंजाब से अलग किया गया तो इनके बीच में जो डिस्प्यूट बना हुआ है वो बॉर्डर एरियाज को लेकर तो है ही है, साथ ही साथ जो इनकी कैपिटल सिटी है चंडीगढ़ उसको लेकर भी है। This city today houses the capital of both these state. आज की डेट में आप लोगों को पता होगा कि चंडीगढ़ जो है वो हरियाणा की भी और पंजाब की भी, दोनों की ही राजधानी है, कैपिटल है। 1985, 1985 में जो उस समय के प्रधानमंत्री हुआ करते थे राजीव गांधी, उन्होंने एक अंडरस्टैंडिंग की थी पंजाब के लीडरशिप, किसके साथ, पंजाब की लीडरशिप के साथ। और उस अंडरस्टैंडिंग के अनुसार क्या था कि चंडीगढ़ जो है वो पंजाब को हैंड ओवर किया जाएगा, मतलब पूरा का पूरा पंजाब जो चंडीगढ़ है वो सिर्फ और सिर्फ पंजाब का होगा, हरियाणा के लिए फिर कुछ दूसरी राजधानी होगी। लेकिन ऐसा जो है अभी तक नहीं हुआ और आज की डेट में भी आपको पता है कि Chandigarh is the capital city of both Punjab as well as Haryana. ठीक है, अब ये जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं they are more about sentiment, ये सेंटिमेंट का ज्यादा खेल है। The disputes over the sharing of river waters are even more serious because they are related to problems of drinking water and agriculture in the concerned state. ठीक है, मतलब बॉर्डर डिस्प्यूट तो देखिए सेंटिमेंट से ही प्रभावित है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति इधर रहे या उधर रहे, वो है ना, जैसे मान लीजिए ये बाउंड्री है तो व्यक्ति इधर रहे या इधर रहे उसका कोई बहुत ज्यादा फर्क तो पड़ेगा नहीं, लेकिन वो सेंटिमेंट वाली बात है कि अच्छा ये रीजन जो है ये हमारे राज्य का होना चाहिए या ये, ये रीजन हमारे राज्य का होना चाहिए, वो बात अलग है, वो सेंटिमेंट से संबंधित खेल है। लेकिन दूसरा जो एक बड़ा मुद्दा है वो है रिवर वाटर्स की शेयरिंग को लेकर, जो नदियों का पानी है उसके बंटवारे को लेकर जो इशू है वो बहुत ज्यादा सीरियस है। क्यों? क्योंकि वो ड्रिंकिंग वाटर से संबंधित है, एग्रीकल्चर से संबंधित है। तो आपने ये चीज सुनी होगी about the Kaveri water dispute. ठीक है, कावेरी वाटर डिस्प्यूट जो है वो तमिलनाडु और केरल, कर्नाटक के बीच में है। अब कावेरी नदी कहां से निकलती है ये आप मुझे बताएंगे कि कावेरी का ओरिजिन कहां पर होता है। ठीक है, इसको आप कावेरी भी बोलते हैं या फिर आप इसको कावेरी भी बोलते हैं। ठीक है, इसका ओरिजिन कहां पर होता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। आप लोगों ने ज्योग्राफी आई होप पढ़ी होगी। ठीक है, क्लास इलेवेंथ की ही ज्योग्राफी की बुक है ना, इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट, उसमें ये बातें की गई है। आप मुझे बताएंगे कि कावेरी का ओरिजिन कहां पर है। ठीक है, कमेंट सेक्शन में नीचे आपको ये चीज बतानी है, क्योंकि ऐसे करके चीजों को जब आप लिंक करेंगे या अपने माइंड में लिंकिंग बनाते चलेंगे तभी आप लोगों का फायदा जो है वो हो पाएगा। अगर हर सब्जेक्ट को या हर टॉपिक को आप आइसोलेशन में रख के पढ़ेंगे तो चीजें फिर नहीं हो पाएंगी। चीजों को याद रखिए, चीजों को समझिए, चीजों को लिंक कीजिए, रिलेट कीजिए, तभी आपका फायदा होगा। ठीक है, अब जो दोनों राज्यों के जो किसान हैं, जो फार्मर्स हैं, वो कावेरी के पानी के ऊपर निर्भर हैं। अब फार्मर्स हैं तो वो किस लिए निर्भर होंगे? एग्रीकल्चर के लिए, यानी कि कृषि के लिए, खेती के लिए, है ना। Though there is a river water tribunal to settle water disputes, this dispute has reached the Supreme Court. हालांकि वाटर डिस्प्यूट्स को या ये जो नदियों का बेसिकली जो बंटवारे को लेकर, जो पानी के बंटवारे को लेकर जो भी विवाद होता है, इसको लेकर एक वाटर ट्रिब्यूनल या रिवर वाटर ट्रिब्यूनल बनाई गई है। ठीक है, कावेरी को लेकर भी बनी हुई है, लेकिन ये मुद्दा फिर भी आपने पीछे देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया था। अभी पिछले दो तीन साल पहले ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में बहुत चल रहा था। फिर इसी तरीके का एक सिमिलर डिस्प्यूट जो है वो गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बीच में भी चलता रहता है, over sharing the waters of Narmada. जो नर्मदा रिवर है वहां पर उसका जो वाटर है उसको लेकर। अब नर्मदा का ओरिजिन कहाँ है ये भी आप मुझे कमेंट में बताएंगे। ठीक है, Polity में हम लोग ज्योग्राफी को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं क्योंकि नदियों के नाम आ रहे हैं तो ओरिजिन वगैरह आपको पता होना चाहिए, सो that कि आपको नदी का कोर्स पता रहेगा कि नदी किस कहां से निकलती है, किस डायरेक्शन में बहती है, किस किस राज्य से होके बहती है, तो आप इन डिस्प्यूट्स को और अच्छे से जो है रिलेट कर पाएंगे। अब रिवर्स जो है they are the major resource and therefore disputes over river waters test the patience and cooperative spirits of the states. ठीक है, क्योंकि नदियां जो है वो एक बहुत मेजर रिसोर्स है, है ना, पानी का। और इसलिए जो रिवर वाटर के ऊपर जो डिस्प्यूट होता है वो स्टेट्स का, राज्यों का एक तो पेशेंस यानी कि धैर्य की परीक्षा है, और दूसरा वो आपस में कितना एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हैं, मतलब एक दूसरे का सहयोग करते हैं, उसका भी ये टेस्ट है, परीक्षा है। आई होप क्लियर है बात। अब यहां पर देखिए नीचे दिया गया एक एक्टिविटी बोली गई है कि information about at least one dispute about river waters involving two और मोर स्टेट्स। ये हम लोगों ने Polity का जो अपना फुल कोर्स है वहां पर डिस्कस किया है, अलग अलग कौन सा रिवर डिस्प्यूट है, किन किन राज्यों के बीच में है, कौन कौन सा ट्रिब्यूनल इनको लेकर बनाया गया, ये बात हमने वहां पर की है। तो ये आपको एज सच करने की जरूरत यहाँ पर नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर फिर से आप लोगों के लिए दो सवाल आते हैं। पहला है कि why do states want more autonomy. फिर से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा फैक्चुअल क्वेश्चन भी है, थोड़ा सा आपका ओपिनियन बेस भी हो सकता है कि राज्यों को ज्यादा ऑटोनॉमी क्यों चाहिए, पहला सवाल। और दूसरा सवाल यह है कि what is the difference between autonomy and secession, ठीक है। सिसेशन और ऑटोनॉमी में क्या अंतर है ये भी आपको पता होना चाहिए। ये बेसिकली कंसेप्ट्स है, these are the terminal terminological concepts, है ना। ये जैसे ऑटोनॉमी एक टर्म है, सिसेशन एक टर्म है, तो इनका टर्म का मतलब क्या है, इनका कंसेप्ट क्या है, ये आपको पता होना चाहिए। नीचे कमेंट सेक्शन में इनके भी जवाब आप मुझे जरूर बताइएगा, ठीक है। तो आई होप यहां तक बात आप समझ गए। और ये हमारा जो सारा का सारा डिस्कशन चल रहा था about the conflicts in the Indian federal system, अलग अलग तरीके के कन्फ्लिक्ट्स हम लोगों ने यहां पर देख लिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, स्पेशल प्रोविजंस की बात करेंगे। The most extraordinary feature of the federal arrangement created in India is that many states get a differential treatment, ठीक है। ये भी एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी फीचर है हमारे फेडरल अरेंजमेंट का कि कुछ राज्यों को जो है डिफरेंशियल ट्रीटमेंट मिलता है, मतलब हर राज्यों को एक जैसा ट्रीटमेंट नहीं मिलता, कुछ राज्यों को कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट भी मिलता है। We have already noted in the chapter on legislature that the size and population of each state being different and asymmetrical representation is provided in the Rajya Sabha. ये चीज हमें पहले से पता है, है ना, हमने लेजिस्लेचर वाले चैप्टर में भी पढ़ा है या एज सच हमें पता भी होगी, क्योंकि हमारे पास क्या है कि हर राज्य का जो साइज है वो अलग अलग है, पॉपुलेशन अलग अलग है, तो हमने राज्यसभा में क्या किया हुआ है, एसिमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन दिया है। एसिमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन का मतलब कि हर स्टेट से number of seats in Rajya Sabha जो है वो अलग अलग होंगी, ये हमने किया है। While ensuring minimum representation to each of the smaller states, मतलब जितने भी स्मॉलर स्टेट्स हैं उनमें से कुछ मिनिमम रिप्रेजेंटेशन, एक एक सीट तो एटलीस्ट होंगी, लेकिन जैसे जैसे नंबर ऑफ, अ, मतलब राज्य बड़ा होगा, पॉपुलेशन बड़ी होगी, साइज बड़ी होगी, तो वहां पर ज्यादा रिप्रेजेंटेशन होगा। तो यही चीज यहां पर लिखी गई है कि this arrangement also ensures that larger states would get more representation, ठीक है।
अब इसमें भी चीज़ क्या है कि आपको अपने राज्य में कितनी राज्यसभा की सीटें हैं, कितनी लोकसभा की सीटें हैं, कितनी विधानसभा की सीटें हैं, ये सारी चीज़ें जो है पता होनी चाहिए, ठीक है। और क्यों होनी चाहिए मैं आपको इसलिए बोल रहा हूं कि एग्जाम में तो ऐसा नहीं आएंगी, मतलब यूपीएससी में तो नहीं आएंगी, आपके स्टेट पीसीएस में आ सकती हैं, है ना। और जब आप इंटरव्यू में अगर यूपीएससी के जाते हैं तो वहां पर ये चीजें जो है आपसे पूछी जाती हैं कि आपके राज्य में लोकसभा की सीट्स कितनी है, राज्यसभा की सीट्स कितनी है, विधानसभा की सीट कितनी है, और आप ये समझ के चलिए कि उसमें से रिजर्व सीट्स कितनी है, एससी एसटी वाली सीट्स कितनी है, ये चीजें आपसे पूछी जाती हैं, क्योंकि ये बेसिकली ये बताता है कि आप अपने रीजन को कितना अच्छे से जानते हैं। मतलब आपके राज्य का पूछा जा सकता है या आप किसी और दूसरे राज्य का, अगर जब आप डेफ भरते हैं, जब आपका मेंस का एग्जाम होता है तो उसके बाद आप डेफ भरना होता है, एक डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, तो वहां पर आपको जो कैडर वगैरह पूछा जाता है कि किस राज्य का कैडर आप चाहते हैं, जो अपनी प्रेफरेंस आप भरते हैं, तो उनके बारे में भी आपको ये चीजें जो है पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको ये चीज पता होंगी तो आपका इंटरव्यू जो है वो काफी अच्छा रहेगा, और उससे मतलब जो, जो इंटरव्यूअर है उनको ये पता रहेगा कि आप हाँ जिस राज्य में आप जाना चाहते हैं या जिस राज्य से आप हैं आपको उसके बारे में एक बेसिक नॉलेज है कि वहां पर राज्यसभा लोकसभा की सीट्स कितनी है, विधानसभा की सीट कितनी है और ये सब चीजें, ठीक है। अब इसके बाद in the case of division of powers to the constitution provides a division of powers that is common to all the states, ठीक है। जो डिवीजन पावर्स की बात करते हैं, जो हमने शेड्यूल 7 की बात करी, तो वहां पर तो क्या लिखा गया है कि वो जो स्टेट लिस्ट है वो हर राज्य के लिए लागू होती है, वो कॉमन है। Yet the constitution has some special provisions for some states given their peculiar social and historical circumstances. लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने ही कुछ राज्यों के लिए स्पेशल प्रोविजंस भी दिए हुए हैं, और most of the special provision जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए है, जैसे कि Assam, Nagaland, Arunachal Pradesh, Mizoram etcetera, largely due to their sizable indigenous tribal population which is distinct with a distinct history and culture. वहां की जो ट्राइबल पॉपुलेशन वहां पर बहुत ज्यादा है, है ना। इंडिजीनियस मतलब होता है वहां की जो ओरिजिनल लोकल पॉपुलेशन है वो, वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि उनका हिस्ट्री, उनका कल्चर थोड़ा सा अलग होता है, तो इसके लिए उनको स्पेशल प्रोविजंस दिए गए हैं। However, these provisions have not been able to stem alienation and the insurgency in parts of the region. लेकिन इन प्रोविजंस की वजह से जो है एलियनेशन, एलियनेशन मतलब वर्ड बना है एलियन से। एलियन मतलब क्या होता है कि जो किसी दूसरे ग्रह का हो, है ना, जिसको हम प्रॉपर जानते नहीं हो, तो एलियनेशन वहां पर हुआ है। मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि अलगाव, है ना, कि देश से उनका जो है लगाव उतना ज्यादा है सच नहीं देखने को मिला है। और दूसरी बात यह है कि वहां पर इंसर्जेंसीज भी हुई हैं। इंसर्जेंसीज मतलब वहां पर आपने देखा होगा कि नॉर्थ ईस्ट के रीजन में काफी ज्यादा इंसर्जेंसीज देखने को मिली है, मतलब वहां पर जो लोकल ग्रुप्स हैं, जो रिबल्स वगैरह हैं, वो बहुत ज्यादा है, ठीक है। इसके बारे में बेसिकली आप लोग जो सिक्योरिटी इश्यूज या जो इंटरनल सिक्योरिटी का एक कोर्स है हमारा, उसमें भी जाके पढ़ सकते हैं इसके बारे में, क्योंकि वो आपका जो पेपर थ्री होता है, है ना, मेंस का पेपर थ्री होता है, वहां पर भी वो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो वहां पर हर राज्य को हमने प्रॉपरली डिस्कस किया हुआ है। Insurgencies in the north east करके चैप्टर्स है वहां पर, वहां पर जाके आप पढ़िएगा तो आपको पूरा का पूरा डिटेल में पता लगेगा, ठीक है। और कुछ स्पेशल प्रोविजन जो है वो कुछ हिली स्टेट्स जैसे कि हिमाचल प्रदेश है, या फिर कुछ और स्टेट जैसे कि आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र, सिक्किम और तेलंगाना, इनके लिए भी कुछ स्पेशल प्रोविजंस दिए गए हैं। और ये सारे के सारे जो स्पेशल प्रोविजंस हैं वो आर्टिकल 371 में दिए गए हैं, 371 ए से लेकर 371 जे तक, ठीक है। अलग अलग राज्यों के लिए जो है अलग अलग आर्टिकल दिया गया है। 371 जो है वो स्पेशल प्रोविजंस की बात करता है। आई होप यहां तक बात क्लियर है। अब इसके बाद अलग से यहां पर जम्मू एंड कश्मीर का जिक्र किया गया है क्योंकि थोड़ा सा अलग केस बनता है, तो वो हम यहां पर देख सकते हैं, ठीक है। The other state which had a special status was Jammu and Kashmir. एक और राज्य हुआ करता था, अब तो हम यही कहेंगे कि राज्य हुआ करता था क्योंकि अब राज्य नहीं है। एक और राज्य हुआ करता था जिसके पास स्पेशल स्टेटस था, जिसके पास विशेष दर्जा था, वो कौन सा था? जम्मू एंड कश्मीर। आर्टिकल 370 के अंतर्गत इसको जो है स्पेशल स्टेटस दिया गया था। एंड जम्मू एंड कश्मीर का जब अगर हमें इतिहास पता हो तो हमें पता होगा कि वो एक लार्ज प्रिंसली स्टेट हुआ करती थी जिसके पास ऑप्शन था। क्या ऑप्शन था? कि या तो वो भारत को ज्वाइन कर सकता है, या फिर पाकिस्तान को ज्वाइन कर सकता है, या फिर इंडिपेंडेंट रह सकता है। हालांकि जितने भी प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे, रजवाड़े थे, उनके पास ये ऑप्शन उनको दिए गए थे, है ना। जिस समय देश आजाद हो रहा था उसके पास, उस समय उनके पास ये ऑप्शन थे कि या तो वो भारत के साथ जुड़ जाए या पाकिस्तान के साथ, या फिर इंडिपेंडेंट रहे, ठीक है। हाउएवर इमीडिएटली आफ्टर इंडिपेंडेंस, तो बेसिकली ये जो जम्मू कश्मीर था, प्रिंसली स्टेट था, इन्होंने डिसाइड किया था कि ये अलग रहेंगे। लेकिन आज़ादी के तुरंत बाद अक्टूबर 1947 में पाकिस्तान क्या करता है कि अपने कुछ इन्फिल्ट्रेटर्स, ट्राइबल इन्फिल्ट्रेटर्स मतलब कुछ घुसपैठिए जो है वो अपनी तरफ से भेज देता है कश्मीर को कैप्चर करने के लिए। अब उस समय क्या था कि ये ऑटोनॉमस स्टेट था, तो इनके पास इतनी ज़्यादा मिलिट्री वगैरह या पावर वगैरह नहीं थी कि ये पाकिस्तान के जो इन्फिल्ट्रेटर्स थे उनसे लड़ सके। तो इस वजह से इन्होंने क्या करा कि इन्होंने भारत से सहायता मांगी, है ना। जो वहां के उस समय महाराजा थे, महाराजा हरि सिंह, उन्होंने इंडिया की हेल्प मांगी कि हमें इन पाकिस्तानियों से बचाइए। तो उसके बदले में फिर उनको जो है इंडियन यूनियन में एक्सीड कर लिया गया। मतलब उनको ये बोला गया कि आप ये जो डॉक्यूमेंट है ये साइन कर दीजिए कि ये जम्मू कश्मीर जो है वो भारत का हिस्सा होगा, तो बदले में हम आपको उसकी हेल्प कर देंगे। तो वो चीज़ें वहां पर एक एग्रीमेंट हुआ था, उसको इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ एक्सेशन बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल एक वो डॉक्यूमेंट है इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ एक्सेशन, जो कि यूनियन गवर्नमेंट और महाराजा हरि सिंह ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के बीच में साइन किया गया था। इसके बाद many of the Muslim majority areas in western and eastern parts joined Pakistan. ठीक है, बहुत सारे मुस्लिम मेजोरिटी रीजन्स थे जिन्होंने पाकिस्तान को ज्वाइन किया, लेकिन जम्मू कश्मीर जो था वो एक्सेप्शन था। Under these circumstances it was given much greater autonomy by the constitution, तो उनको फिर बहुत ज्यादा ऑटोनॉमी दी गई। आर्टिकल 370 के आधार पर concurrence of the state was required for making any laws in matters mentioned in the union and concurrent list. अब यहां पर देखिए क्या क्या अंतर था, मतलब हालांकि अब तो खैर ये बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है क्योंकि आर्टिकल 370 तो हट चुका है, लेकिन फिर भी जो चीज लिखी गई है उसको देख लेते हैं। पहले यहां पर क्या था कि अगर यूनियन और कंकरेंट लिस्ट के ऊपर भी अगर कोई लॉज बनाए जाने थे तो उसको लेकर भी राज्य की कंकरेंस, मतलब राज्य की रजामंदी उसमें चाहिए थी। ठीक है, बाकी राज्यों में ऐसा नहीं होता। बाकी राज्यों में अगर कोई भी यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट के ऊपर अगर आपको लॉ बनाना है तो वो डायरेक्टली आपका यूनियन की जो पार्लियामेंट है वो बनाती है, उसमें और राज्यों का कोई भी रोल नहीं है। ठीक है, in the case of other state the division of powers as listed through three list automatically applies. वही मैं कह रहा हूं कि ऑटोमेटिकली अप्लाई होती है, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होता। जम्मू एंड कश्मीर के केस में central government had only limited powers and others power listed in the union list and concurrent list could be used only with the consent of the state government. वो बात मैंने आपको समझा दी कि यहां पर क्या होगा, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट की भी जो पावर्स हैं वो राज्य सरकार के कंसेंट या सहमति से ही लागू होंगी। तो इससे क्या हुआ कि जम्मू कश्मीर को ज्यादा ऑटोनॉमी मिल गई। अब इसके बाद अर्लियर एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन ये था that allowed the president with the concurrence of the state government to specify which parts of the union list should apply to the state. ठीक है, एक ये प्रोविजन हुआ करता था कि राष्ट्रपति जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर इस चीज को स्पेसिफाई करेंगे कि यूनियन लिस्ट जो है वो राज्य के किन किन हिस्सों में अप्लाई होगी। The president issued two constitutional orders in concurrence with the government of Jammu and Kashmir, making large parts of the constitution applicable to the state. ठीक है, तो राष्ट्रपति ने जो है जम्मू कश्मीर की सरकार के साथ मिलकर क्या करा कि दो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर्स जो है वो जारी करे, इशू करे, और major part of the constitution जो है वो स्टेट के ऊपर लागू होने लगा। As a result, though Jammu Kashmir had a separate constitution and a flag, the parliament's power to make laws on subject in the union list was fully accepted. ठीक है, हालांकि आपको पता होगा कि जम्मू कश्मीर का अपना संविधान था, वहां का अपना फ्लैग भी था, लेकिन पार्लियामेंट की जो पावर थी कि यूनियन लिस्ट के ऊपर वो लॉज बना सकते हैं, उसको एक्सेप्ट कर लिए गए, वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर लाया गया था उसके थ्रू। ठीक है, इसके बाद the remaining difference between other states and the state of J and K were that no emergency due to internal disturbances could be declared in J&K without the concurrence of the state. ये भी बात थी कि और राज्यों में और जम्मू कश्मीर में एक अंतर और भी था कि इंटरनल डिस्टर्बेंस की वजह से इमरजेंसी अगर लगाने की बात की जा रही है तो वो जम्मू कश्मीर में without the concurrence of state, मतलब वही कि राज्य की रजामंदी के बिना नहीं लगाया जा सकता। The union government could not impose a financial emergency in the state and the directive principles did not apply in Jammu and Kashmir. ठीक है, फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल 360 वो यहां पर नहीं लगाई जा सकती, और जो डीपीएसपीज हैं, ठीक है, जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं वो भी जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होते। Amendments to the Indian Constitution under Article 368 could apply in concurrence with the government of Jammu and Kashmir. तो जम्मू कश्मीर को आप देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा पावर दी गई थी। 368 के अंतर्गत जो भी संविधान का संशोधन होता है वो भी जम्मू कश्मीर की सरकार के कंकरेंस से या उसकी रजामंदी से ही हो सकता था। अब आज की डेट में तो प्रेजेंट स्टेटस क्या है कि ये जो स्पेशल स्टेटस था given under article 370 this no longer exist, ठीक है, ये तो खत्म हो चुका है। अब एक जम्मू कश्मीर का रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था नाइनटीन ट्वेंटी नाइनटीन का, 2019 का, उसमें स्टेट को जो है बाइफर्केट कर दिया गया है इनटू टू यूनियन टेरिटरीज। अब ये केंद्र शासित राज्य हो चुका है, केंद्र शासित प्रदेश हो गया है, एक हो गया है जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा है Ladakh. And the new arrangement has come into effect from thirty first of October 2019। उसमें से भी जम्मू एंड कश्मीर के पास लेजिस्लेचर है, मतलब अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली है, लद्दाख के पास वो भी नहीं है, ठीक है। तो ये चीजें जो है थोड़ा सा आपको ध्यान रखनी होंगी। और इस बात को लेकर आप लोग जैसे न्यूज वगैरह सुनते हैं ना, तो वहां पर भी आपको पता लगता रहता है कि जो अभी भी कश्मीर के कुछ पॉलिटिकल पार्टीज है वो ये अभी भी मांग करती है कि इनका स्टेटहुड जो है वो वापस किया जाए, ठीक है। वहां पर कोई अभी इलेक्शन भी नहीं हो रहे हैं एज सच, और उनके वो इसका स्टेटहुड वापस करने की मांग ये लोग करते रहते हैं। तो केंद्र की तरफ से भी यही जवाब दिया जाता है कि हमने जो जम्मू कश्मीर का स्पेशली जो ये बनाया है, यूनियन टेरिटरी बनाया है, ये कोई परमानेंट नहीं है, हम इसको स्टेटहुड बना देंगे, इसमें इसमें जो है प्रॉपर इलेक्शन वगैरह होंगे और इसका स्टेटहुड बना देंगे, क्योंकि वहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली तो वैसे भी है। लेकिन अब वो कब बनेगा कब नहीं बनेगा वो तो समय बताएगा, लेकिन अभी ये चीज़ें जो है वो चलती रहती है। तो न्यूज़ वगैरह अगर आप लोग सुनते हैं तो चीज़ों को थोड़ा सा रिलेट करके चलिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ये जो हमारा चैप्टर था that was chapter number 7, ये कंप्लीट होता है। इसके यहाँ पर लास्ट में एक कंक्लूजन दिया है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, चीज़ें आपको I think समझ में बिल्कुल अच्छे से आ जाएंगी, ठीक है। तो ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। अब इस बुक के हमारे 3 चैप्टर और बचे हुए हैं, that is 8, 9 and 10। कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द उनको भी कवर कर लें, ताकि हमारी ये जो पूरी बुक है जो थोड़ा समय से पेंडिंग थी इसको हम लोग कवर कर लेंगे। नोट्स भी आप लोगों को साथ साथ जो है वो फुल कोर्स में हमारे दे दिए जाएंगे, तो वहां पर आप लोग जा सकते हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में आपको उसका सॉरी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा फुल कोर्स का, वहां पर जाके आप एनरोल कर लीजिएगा। आपको बेसिकली वहां पर कुछ शॉर्ट नोट्स वगैरह जो है वो प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो चलिए इस लेक्चर में तो इतना ही है, ये तो चैप्टर कंप्लीट हो गया। अगले लेक्चर से अब हम लोग नया chapter that is chapter number 8 को स्टार्ट करेंगे। तो कंटेंट रिलेटेड आपको अगर कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा Telegram का group OOkul GS UPSC discussion forum इसको ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप इसको Telegram में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं और अपने जो भी डाउट्स जो भी क्वेरीज हैं वो आप हमसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। फुल कोर्स में अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो भी कर सकते हैं। support@ookul.co ये भी हमारी एक ईमेल आईडी है, है OOkul हेल्प डेस्क की। अगर कोई भी डाउट होता है तो आप हमसे यहाँ पर पूछ सकते हैं, या फिर आप हमसे social media platforms Facebook, Instagram, LinkedIn और Twitter के थ्रू भी जुड़ सकते हैं और अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे अगले लेक्चर में, नए चैप्टर का स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 8। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye and जय हिंद।